हेलो दोस्तों, अगर आपके घर में थोड़ी भी ज़मीन है तो आप तोरी बड़े आराम से उगा सकते हैं और अपने घर की शुद्ध सब्जी आप खा सकते हैं। दोस्तों, आपको चाहिए थोड़ी सी ज़मीन, चाहे एक गमला हो या फिर कच्ची ज़मीन। तो आपको थोड़े बीज लेने हैं और उनको उस ज़मीन में डाल देना है और पानी डाल देना है। दो तीन दिन बाद आप देखेंगे कि छोटे छोटे प्लांटलेट्स उगाए हैं। ये देखिए दोस्तों, अब इसमें एक पत्ता हो गया है और धीरे धीरे इसकी ग्रोथ बढ़ती जा रही है और एक से दो पत्ते और इस तरह से दो से चार, चार से छः, इस तरह से पूरी एक बहुत अच्छी हेल्दी बेल लग जाएगी। जैसे आपकी बेल थोड़ी लंबी होगी, उसमें ग्रोथ होगी तो फिर फ्लावर्स आने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, तोरी बहुत जल्दी फ्रूट दे देती है। आपको आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इसमें देखिए इतनी ग्रोथ हो गई है अब इसमें, और इसके बाद इसमें थोड़ी फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। जैसे फ्लावरिंग शुरू होती है तो सभी फूल फल नहीं बनते हैं दोस्तों, बहुत सारे फल झड़ जाते हैं, लेकिन जो फल बनता है वो पहले फल से शुरू होता है और फ्लावर उसमें बाद में खिलता है। ये देखिए दोस्तों, ये जो गुच्छा है ये सिर्फ दिखावे का है, इसमें ये फूल लगते हैं और ये फूल झड़ जाते हैं। ये सिर्फ मधुमक्खियों को आकर्षित करने के लिए होते हैं दोस्तों। और जो फ्रूट है वो इस तरह से लगता है, इसमें फ्लावर बाद में आता है, पहले फ्रूट दिखेगा आपको। और ये फ्रूट्स ग्रोथ होगी और ये इस तरह से आकार ले लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये तोरी लग गई है। और ये भी देखिए, बहुत सारी तोरी एक ही बेल से दोस्तों मुझे बहुत सारी तोरी मिली, बहुत फल आया इस बेल में। तो आप अपने घर में तोरी लगाएं, दो से तीन बेल अगर आपने लगाई आप तो तोरी की सब्जी खाएंगे ही, इतनी तोरी लगेंगी दोस्तों आप बांटते बांटते भी नहीं थकेंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.